बिहार बीजेपी का अध्यक्ष बनने के बाद दिलीप जायसवाल ने बीजेपी दफ्तर में प्रदेश पदाधिकारियों के साथ मीटिंग की है और बैठक में दिलीप जायसवाल ने पार्टी के चल रहे सभी कार्यक्रमों की समीक्षा की। दिलीप जायसवाल ने कहा कि अध्यक्ष बनने के बाद सभी 243 विधानसभा क्षेत्र का उनकी तरफ से दौरा किया जाएगा। एनडीए के मिशन 2025 पर दिलीप जायसवाल ने यह साफ तौर पर कहा कि बीजेपी के पास कार्यकर्ताओं की फौज है, नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी का नेतृत्व है, जिसका फायदा 2025 में हमें मिलेगा।
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद आज से दिलीप जायसवाल एक्शन में हैं और आज पहली बैठक बीजेपी कार्यालय में आ, कर रहे हैं अपने पार्टी के प्रदेश के पदाधिकारियों के साथ। अध्यक्ष जी, पहली बैठक है, बैठक का मकसद क्या है?
नहीं, आज का बैठक परिचय भी करना है, परिचयात्मक बैठक है ये। और हमारा जो अभी केंद्र के निर्देश पर जिला कार्य समिति की बैठक चल रही है, तो उसके बारे में भी जानकारी लेना है कि जिला की जो बैठक चल रहा है और आगाम, आगामी जो योजनाएं हैं उन पर चर्चा होगी और इन सब बातों का आज जो है विस्तृत चर्चा संगठन में होगा।
आप अभी बता रहे थे कि विधानसभा बाहर जाएंगे, बूथ स्तर पर बैठक करेंगे, तो 2025 को लेकर लगता है कि एक बड़ी तैयारी आपने अभी कर ली है और उस पर काम करना है आगे।
नहीं, प्रदेश अध्यक्ष चूंकि मेरी नियुक्ति अभी नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष हैं, तो एक बार सभी कार्यकर्ताओं से जाकर विधानसभा वाइज ही मिलना ये प्रदेश अध्यक्ष का कर्तव्य है, अपने कार्यकर्ताओं से जाकर मिलना। इसीलिए मैं अभी इसको अभी बातचीत करूंगा, चर्चा करूंगा और विधानसभा वार जो है कार्यकर्ताओं का एक बैठक और सम्मेलन अध्यक्ष के नाते जाकर के मैं करूंगा।
एक बड़ा लक्ष्य है 2025 का चुनाव भी, उसको लेकर के भी कहीं ना कहीं फोकस में रह करके काम करना होगा आप लोगों को।
देखिए ना, हर हर वक्त ये सवाल आता है 2025, 2000, मैंने कल कह दिया कि हमारे पास कार्यकर्ताओं की बहुत बड़ी फौज है और नीतीश कुमार जी का नेतृत्व भी है, नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व भी है। इसका फायदा मुझे बहुत ज्यादा मिलेगा। बस इसको सकारात्मक ऊर्जा का सिर्फ संगठन करके उपयोग कर लेना है।
तो बिल्कुल एक कोशिश है कि संगठन को और कैसे धारदार की जाए और सबसे बड़ी बात है कि भाजपा ने मिशन 2025 के लिए अपना लक्ष्य भी तय कर दिया है। शैलेंद्र, न्यूज़ 18 पटना।